इस वीडियो में हम केमिस्ट्री इन ह्यूमन लाइफ, मानव जीवन में रसायन, इस टॉपिक से क्वेश्चन देखने वाले हैं। पहले हम लोग थ्योरी पढ़ेंगे, थ्योरी के बाद उसके बाद हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। साबुन और अपमार्जक, सोप एवं डिटर्जेंट। साबुन जल में घुलनशील उच्च वसीय अम्लों के सोडियम अथवा पोटेशियम लवण से निर्मित होते हैं। दीर्घ श्रृंखला वाले टेन से एटीन कार्बन परमाणु युक्त वसीय अम्लों को सोडियम हाइड्रोक्साइड एवं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के जलीय विलयन के साथ गर्म करने पर साबुन का निर्माण होता है और यही प्रक्रिया क्या कहलाती है? साबुनीकरण कहलाती है। ठीक है। डिटर्जेंट्स, अपमार्जन को, अपमार्जक को साबुन रहित साबुन भी कहा जाता है क्योंकि ये साबुन से भिन्न होते हैं, परंतु साबुन के समान ही सफाई के लिए यह इसको प्रयोग किया जाता है। ऑयल एंड फैट्स, उच्च वसीय अम्लों अर्थात कार्बोक्सिलिक अम्लों एवं ग्लिसरॉल की अभिक्रिया से उत्पन्न एस्टर यौगिक तेल अथवा वसा कहलाते हैं और यह प्रक्रिया एस्टरीकरण कहलाती है। हाइड्रोजनीकरण, द्रव वनस्पति तेलों में उच्च ताप एवं दाब पर हाइड्रोजन मिलाने पर ये ठोस वसाओं में परिवर्तित हो जाते हैं और यह प्रक्रिया हाइड्रोजनीकरण कहलाती है। वनस्पति तेलों से वनस्पति घी का निर्माण इसी विधि से होता है। ठीक है, हाइड्रोजनीकरण से ही होता है। मोम वैक्स, ये लंबी एल्किल श्रृंखला से युक्त कार्बनिक पदार्थ हैं जिनमें असंतृप्त कार्बन बंध तथा विभिन्न प्रकार्यात्मक समूह प्राथमिक एवं द्वितीय एल्कोहल, कीटोन्स, एल्डिहाइड पाए जाते हैं। ये प्राकृतिक रूप से पादप जंतुओं एवं पेट्रोलियम यौगिक के संश्लेषण से प्राप्त किए जाते हैं। मेडिसिन्स, औषधियाँ, वे रासायनिक यौगिक जिनका प्रयोग रोगों से बचाव, निदान एवं उपचार हेतु किया जाता है, औषधि कहलाते हैं। Antipyretic, paracetamol, Brufen, Crocin, aspirin, Analgin आदि। पीड़ाहारी औषधियाँ, मॉर्फिन, पैरासीटामोल, एस्पिरिन, आइबुप्रोफेन, ये सभी क्या हैं? पीड़ाहारी औषधियाँ हैं। पेनिसिलिन की बात करें, पेनिसिलिन प्रथम प्रतिजैविक औषधि है और इसका आविष्कार 1928 ईस्वी में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। इसका प्रयोग विभिन्न प्रकार के जीवाणु जनित संक्रमणों के उपचार हेतु किया जाता है। प्रमुख रोग रोगाणुरोधक औषधियाँ कौन कौन से हैं? Phenol, formaldehyde, hydrogen peroxide, ethyl alcohol, iodine, hypochlorous जिसको कि टिंचर आयोडीन कहते हैं, और सोफ्रामाइसिन, बोरिक अम्ल आदि। और प्रमुख विसंक्रामक औषधियाँ कौन कौन सी हैं? तो ये है आपके फिनॉल, थाइमॉल, इथेनॉल, आयोडीन आधारित विसंक्रामक अथवा आयोडोफर्स क्लोरीन आधारित विसंक्रामक आदि। अब देखते हैं प्लास्टिक के बारे में। प्लास्टिक का आविष्कार वर्ष 1846 में जर्मन वैज्ञानिक क्रिश्चियन सोनबेन ने किया था। ये उच्च अणुभार वाले कार्बनिक बहुलक है। ये निर्माण के समय मुलायम होते हैं तथा किसी भी आकार में ढाले जा सकते हैं और ये दो प्रकार के होते हैं। ऐसे प्ला अब देखते हैं ये दो प्रकार कौन कौन से थर्मोप्लास्टिक है और एक है थर्मोसेटिंग। थर्मोप्लास्टिक क्या होता है? ऐसे प्लास्टिक जिन्हें बार बार गर्म करके विभिन्न आकृतियों एवं आकारों में ढाला जा सकता है, ये क्या कहलाते हैं? थर्मोप्लास्टिक कहलाते हैं। जैसे पॉलीथीन हो गए, पॉलीविनाइल हो गए, polyvinyl chloride, PVC, polystyrene, lucite, Teflon आदि सब क्या है? थर्मोप्लास्टिक हैं। थर्मोसेटिंग क्या है? ऐसे प्लास्टिक जो एक बार ढाले जाने के पश्चात गर्म करके पुनः किसी अन्य रूप में ढाले नहीं जा सकते। तो इन दोनों के बारे में डिफरेंस समझिएगा। थर्मोप्लास्टिक में क्या करते हैं, जो प्लास्टिक रहता है उन्हें हम बार बार गर्म करके जिन आकृति में ढाल देंगे वो उनका रूप ले लेंगे। लेकिन थर्मोसेटिंग में ऐसा नहीं होता है। एक बार उस प्लास्टिक को आप गर्म करके ढालेंगे तो आप उसको नहीं ढाल सकते, ठीक है। तो ये इनमें मेजर जो डिफरेंस है वो यही है। थर्मोसेटिंग में एग्जाम्पल जो है वो क्या है? बैकेलाइट है, मेलामाइन है। अब देखते हैं ग्लास के बारे में। कांच जो होता है एक कठोर, भंगुर तथा अनिश्चित आकार का अकार्बनिक पदार्थ है जो सामान्यतः पारदर्शी अथवा अर्धपारदर्शी होता है। इनका निर्माण silicon dioxide, sodium carbonate, calcium carbonate के निश्चित अनुपात के मिश्रण को उच्च ताप पर पिघलाकर जब गर्म किया जाता है, पिघलाया जाता है, तब क्या बनता है? कांच बनता है, ठीक है। फर्टिलाइजर्स क्या है? फसली पादपों की पर्याप्त विकास हेतु आवश्यक पोषक तत्वों को कृत्रिम रूप से उपलब्ध करवाने वाले उर्वरक कहलाते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं सीमेंट के बारे में। सीमेंट की खोज जोसेफ एस्पिडिन ने की थी। सीमेंट मुख्यतः कैल्शियम के सिलिकेटों और एल्यूमिनेटों का मिश्रण है। इसमें tricalcium silicate, dicalcium silicate, tricalcium aluminate तथा कुछ मात्रा में जिप्सम पाया जाता है। जिप्सम का फॉर्मूला याद रखिएगा, C A S O four two H two O. लेकिन यहीं पे अगर पी ओ पी बोला जाए तो पी ओ पी का क्या हो जाएगा? C A S O four dot half H two. P O P में क्या हो जाता है? जो हाइड्रोजन होता है वो क्या होता है? हाफ होता है। लेकिन जिप्सम में क्या होता है? दो होता है। यही डिफरेंस इसका है।
चलिए थ्योरी तो हो गई, अब हम क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, साबुन निर्माण में प्रयुक्त किए जाने वाले उच्च वसीय अम्ल क्या है? तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? साबुन निर्माण में प्रयुक्त किए जाने वाले उच्च वसीय अम्ल क्या है? सीएस्टिक अम्ल है, ओलेइक अम्ल है, ट्रिमिरिस्टिन है। तो ये क्या हो जाएंगे? ये सभी हैं। ठीक है, तो all of the above. Next है, कठोर एवं मृदु साबुन के संबंध में असत्य कथन चुने। तो इनमें से जो कठोर और मृदु साबुन होता है ना, उसमें से कौन सा कथन यहाँ पे असत्य है इनके बारे में? तो आंसर क्या हो जाएगा? वसीय अम्लों के सोडियम लवणों से निर्मित साबुन कठोर कहलाते हैं, ये सही है। वसीय अम्लों के पोटेशियम लवण से निर्मित साबुन मृदु कहलाते हैं, ये भी सही है। तो जो सोडियम लवण से बनेंगे वो क्या होंगे? कठोर होंगे, और जो पोटेशियम लवण से बनेंगे वो क्या होंगे? मृदु होंगे। कठोर साबुन जल में कम विलेय एवं मृदु साबुन जल में अधिक विलेय होते हैं, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो गलत कौन सा हो जाएगा? लास्ट वाला हो जाएगा। वनस्पति तेल कठोर साबुन के लिए, जबकि जंतु वसाएं मृदु साबुन के निर्माण के प्रयुक्त की जाती, बिल्कुल उल्टा कहा जा रहा है, तो ये रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है, साबुन निर्माण की जो विधि है वो क्या कहलाती है? साबुन निर्माण की जो विधि है वो क्या कहलाती है? सैपोनिफिकेशन, सैपोनिफिकेशन कहलाती है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पर कॉलम मैच करना है। एक तरफ साबुन दी हुई है और दूसरे तरफ उसके संगठक पदार्थ दिए हुए हैं। तो देखिए, प्रसाधन साबुन ये किससे बने हुए होते हैं? ये उच्च कोटि के तेल एवं वसा से बने हुए होते हैं। कपड़े धुलने के साबुन सोडियम सिलिकेट एवं सोडियम कार्बोनेट से बनते हैं। पारदर्शी साबुन एथिल एल्कोहल से बनता है और दाढ़ी बनाने वाले साबुन जो होते हैं रोजिन नामक गोंद से बनते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी।
अपमार्जक क्या है? जो डिटर्जेंट होते हैं वो साबुन से अलग होते हैं, लेकिन इनका काम एक ही होता है, सफाई करना। तो अपमार्जक क्या होते हैं? शोधन अभिकर्ता होते हैं। अपमार्जकों के संबंध में सही कथन को चुनना है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? अपमार्जक हाइड्रोकार्बन के सल्फोनिक अम्लों के सोडियम अथवा पोटेशियम लवण होते हैं, बिल्कुल सही है। अपमार्जक कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम एवं मैग्नीशियम आयनों से क्रिया करके अविलेय अवक्षेप निर्माण करते हैं, बिल्कुल सही है। अपमार्जक जल के पृष्ठ तनाव को कम करते हैं, इसलिए मृदु जल में समान रूप से उपयोगी होते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। तो क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल एवं वसा की प्रक्रिया क्या कहलाती है? आंसर हो जाएगा एस्टरीकरण। संतृप्त वसा सैचुरेटेड फैट्स के मुख्य स्रोत क्या हैं? तो देखिए जितने भी दुग्ध उत्पाद हैं ये सब क्या है? सैचुरेटेड फैट्स जो होते हैं इन फैट्स के उदाहरण है या स्रोत है। नेक्स्ट है ट्रांस फैट के मुख्य स्रोत क्या क्या हैं? तो देखिए ट्रांस फैट के मुख्य स्रोत क्या क्या हैं? तो ये हैं सेके हुए खाद्य पदार्थ, पेस्ट्री एवं केक, अधिक नमक वाले पदार्थ। तो ये क्या है? सब ट्रांस फैट है। अधिक सेका हुआ खाद्य पदार्थ हो गया या ज़्यादा नमक वाला हो गया, ये पेस्ट्री, केक, ये सभी आ जाएंगे ऑल ऑफ द एबव। अब देखिए यहाँ पर फिर से यहाँ पर कॉलम मैच करने, एक तरफ मोम दी हुई है और दूसरी तरफ उसका निर्माण दिया हुआ है कि किस मोम का निर्माण किससे किया जाता है। आई थिंक इसको मिलाने में ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। मधुमक्खी का मोम मधुमक्खी के छत्ते से ही प्राप्त होगा। स्पर्मेसिटी मोम तो ये स्पर्म व्हेल से प्राप्त होगा। कार्नोबा मोम पेट्रोलियम और कोयले से प्राप्त होगा और पैराफिन मोम जो होता है ताड़ के पत्तों से प्राप्त होता है। तो कौन सा हो जाएगा? अपने अपने सामने वाले आंसर हो जाएंगे। तो वन टू थ्री फोर यानी कि लास्ट वाला ऑप्शन। नेक्स्ट है, प्रथम प्रतिजैविक औषधि पेनिसिलिन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था?
तो आंसर क्या हो जाएगा? इसका निर्माण अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, पैरासीटामोल किस प्रकार की औषधि है? तो पैरासीटामोल जो होता है प्रतिज्वरकारी होता है और पीड़ाहारी, यानी कि टेम्परेचर हमारा जब हमें बुखार या फीवर आने लगता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है, उसके लिए भी है और दर्द के लिए भी, यानी कि पीड़ाहारी दोनों के लिए है। नेक्स्ट है, निश्चेतक के रूप में प्रयुक्त किए जाने वाले रसायन है। आंसर क्या हो जाएगा? निश्चेतक के रूप में प्रयुक्त किए जाने वाले रसायन कौन कौन से हैं? ईथर है, हेलोथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है। ये तीनों का यूज़ किया जाता है। तो हम क्या लगाएंगे? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंजकों के प्रयोग के समय इनमें रंगबंधक क्यों मिलाया जाता है? क्यों मिलाया जाता है रंगबंधक को? रंगबंधक रंजक को संबंधित पदार्थ की सतह पर शीघ्र एवं स्थायी रूप से जमाने में सहायक होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर कॉलम मैच करना है, एक साइड रंजक है और दूसरे साइड उसकी प्राप्ति, यानी कि किस चीज़ से उसको प्राप्त किया जाता है। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग नील। नील को किससे प्राप्त किया जाता है? ठीक है। लाख को किससे प्राप्त किया जाता है? यहाँ से पता चल जाएगा, लक्का। और किरमिच को किससे प्राप्त किया जाता है? किरमिच युक्त जीव से। टीरियन पर्पल को किससे प्राप्त किया जाता है? समुद्री घोंघे से, यानी कि ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है। इनमें से कौन सा एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है? देखिए, ऊन भी हमें प्रकृति से प्राप्त होता है, चमड़ा भी प्राप्त होता है, रेशम भी प्राप्त होता है। ये प्रकृति से प्राप्त पॉलीमर नहीं है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? Option D. नेक्स्ट है, योगात्मक बहुलीकरण से प्राप्त बहुलक है। आंसर है पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीथीन, टेफ्लॉन। ये योगात्मक बहुलीकरण से प्राप्त बहुलक है। तो क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए।
क्या ये आपस में सभी सुमेलित हैं या कोई एक है या दो है? देखिए, प्राकृतिक बहुलक सेलुलोज, स्टार्च, रबड़, ये क्या है? प्राकृतिक बहुलक है। नायलॉन, पॉलीथीन संश्लिष्ट बहुलक है। रेयॉन, वल्कनीकृत रबड़, ये अर्ध संश्लिष्ट बहुलक है। तो क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? देखिए, जो बुलेट प्रूफ पदार्थ होते हैं इनको बनाने के लिए ऐसा कौन सा बहुलक यूज होता है? तो वह है आपका पॉलीएमाइड। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस बहुलक को जैव निम्नीकृत नहीं किया जाता है? देखिए, जो सेलुलोज हो गए, स्टार्च हो गए, प्रोटीन हो गए, इनको हम आ, क्या करते हैं? जैव निम्नीकृत करते हैं, लेकिन जो पीवीसी होता है ना, इसको हम नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेक्सा मिथाइलिन डाइएमीन तथा एडिपिक को संघनित करने पर कौन सा बहुलक प्राप्त किया जाता है? हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन एवं एडिपिक एसिड को संघनित जब हम करते हैं तो कौन सा बहुलक यहाँ पर हमें प्राप्त होता है? नायलॉन सिक्सटी सिक्स। नेक्स्ट निम्नलिखित बहुलकों में से किसका उपयोग न चिपकने वाली कढ़ाई के निर्माण में किया जाता है? तो आजकल सभी के घरों में यूज होने लगा है टेफ्लॉन। टेफ्लॉन से बनी जो कढ़ाई होती है ये नॉन स्टिक होती है, यानी कि चिपकने वाली नहीं होती है। नेक्स्ट यहाँ पर भी कॉलम मैच करना है, एक साइड बहुलक दी हुई है और दूसरे साइड उसके संगठक पॉलीमर, एक साइड पॉलीमर दी हुई है और दूसरे साइड उसके मोनोमर दी हुई है। रबड़ जो होता है आइसोप्रीन के एकलक से बनता है, रेयॉन किससे बनता है? कार्बन परमाणु से बनता है, पॉलिएस्टर किससे बनता है? एथिलीन ग्लाइकॉल से, और नायलॉन किससे बनता है? हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन से बनता है। तो कौन सा हो जाएगा? Two one four three. Two one four three किसमें है? ऑप्शन सी में, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, रबड़ के वाणिज्यिक वल्कनीकरण में प्रयुक्त किया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो रबड़ के वाणिज्यिक वल्कनीकरण में प्रयुक्त किया जाने वाला जो तत्व है वह कौन सा है? सल्फर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टिक के संबंध में सही कथन को चुनिए।
तो देखिए, प्लास्टिक का आविष्कार वर्ष 1846 में क्रिश्चियन शोनबेन ने किया था। ठीक है, प्लास्टिक लंबी कार्बन श्रृंखलाओं से निर्मित बहुलक है, ये भी सही है। इनका निर्माण जीवाश्म ईंधन अर्थात पेट्रोल रसायनों के उपयोग में किया जाता है, ये भी सही है, यानी कि क्या हो जाएगा, all of the above. Next है, निम्नलिखित में कृत्रिम रेशम किसे कहा जाता है? कृत्रिम रेशम किसे कहा जाता है? तो रेयॉन को कहा जाता है कृत्रिम रेशम। कांच के निर्माण में प्रयुक्त यौगिक कौन सा है? तो देखिए, silicon dioxide, sodium carbonate, calcium carbonate, ये सभी क्या है, कांच के निर्माण में यूज होने वाले यौगिक हैं, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है, सामान्य कांच का जो रासायनिक सूत्र होता है वो क्या होता है? तो देखिए, जो सामान्य कांच होता है उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है, N A two O dot C A O dot six S I O two. Sodium oxide, calcium oxide और सिलिकॉन डाइऑक्साइड, ये होता है सामान्य कांच का रासायनिक सूत्र। नेक्स्ट है, कांच क्या होता है? तो कांच जो होता है ये क्या होता है, एक अतिशीतित द्रव होता है। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कांच का नीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण आता है? तो कांच जो नीला रंग होता है ना, वो किसके कारण होता है? वो कोबाल्ट ऑक्साइड के कारण होता है। नेक्स्ट है, यहाँ पे फिर से कॉलम मैच करना है, एक साइड कांच है और दूसरे साइड उसका यूज है, यानी कि कौन से कांच का उपयोग कहाँ पर होता है ये यहाँ पर बताना है। तो देखिए, पायरेक्स कांच, पायरेक्स कांच का यूज कहाँ पर होता है? ठीक है, फ्लिंट कांच का यूज कहाँ पर होता है? ठीक है, क्राउन कांच का यूज कहाँ पर होता है? ठीक है, क्रुक्स कांच का यूज कहाँ पर होता है?
धूप के चश्मों के निर्माण में। और फिर फोटोक्रोमिक कांच का यूज़ कहाँ पर होता है? तो कौन सा इसका आंसर हो गया? Four two three five one, four two three five one किसमें है? ऑप्शन डी में। ठीक है, ऑप्शन डी में है, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, फोटोक्रोमेटिक कांच में किसकी उपस्थिति के कारण काला या गहरा रंग होता है? तो फोटोक्रोमेटिक कांच में किसकी उपस्थिति के कारण काला या गहरा रंग आता है? तो वह है सिल्वर क्लोराइड। कॉलम वन को कॉलम दो से मैच करना है। कौन सी चीज़ें किन किन रासायनिक से मिलकर बनी हुई थी इसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पर काजल या सुरमा ये किससे बनता है? स्टिबनाइट से। सिंदूर मर्क्यूरिक सल्फाइड एवं रेड लेड से। लिप बाम किससे बनता है? मधुमक्खी से प्राप्त मोम से। डिओडोरेंटस किससे बनता है? एल्यूमिनियम क्लोरोहाइड्रेट से। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है? पोटेशियम नाइट्रेट रासायनिक उर्वरक है, यूरिया भी है, सुपर फॉस्फेट भी है, लेकिन सोडियम सल्फेट यहाँ पर कोई भी उर्वरक नहीं है। नेक्स्ट है, सीमेंट की खोज किसने की थी? सीमेंट की खोज किसके द्वारा किया गया था? जोसेफ एस्पिडिन के द्वारा किया गया था। सीमेंट मुख्यतः किसका किसका मिश्रण होता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? ट्राई एवं डाई कैल्शियम सिलिकेट का होता है, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का होता है और जिप्सम का होता है, यानी कि उपयुक्त सभी का। सीमेंट में जिप्सम को क्यों मिलाया जाता है? तो सीमेंट में जिप्सम को इसलिए मिलाया जाता है कि सीमेंट को शीघ्र जमने से रोका जाए, क्योंकि सीमेंट आराम आराम से जमेगी तो बहुत मजबूती के साथ और पकड़ बना के जमेगी, और तुरंत जम जाएगी तो वो भंगुर भी हो जाएगी। इसीलिए उसमें जिप्सम मिलाया जाता है ताकि वह आराम से जम सके। पोर्टलैंड सीमेंट में निम्नलिखित में से सही अनुक्रम क्या है?
क्या हो जाएगा इसका आंसर? कैल्शियम ऑक्साइड सबसे ज़्यादा, फिर क्या होता है? सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है, फिर क्या होता है? एल्यूमिनेट होता है, फिर क्या होता है? Iron oxide F E two O three. तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? C, option C right answer हो जाएगा।